नमस्कार, मैं सुनीता KATHA MANTHAN में आप सबका स्वागत करती हूँ। KATHA MANTHAN में सुनिए रविंद्रनाथ टैगोर जी की कहानी एक रात। सुरबाला के संग एक ही पाठशाला में पढ़ा हूँ और खेला भी हूँ। उसके घर जाने पर सुरबाला की माँ मेरा बड़ा दुलार करती और हम दोनों को साथ बिठाकर आपस में कहती, वाह कितनी सुंदर जोड़ी है। छोटा था किंतु बात का अभिप्राय प्राय समझ ही लेता। सुरबाला पर अन्य सर्वसाधारण की अपेक्षा मेरा कुछ विशेष ही अधिकार था। यह धारणा मेरे मन में बद्धमूल हो गई थी। इस अधिकार मत से मत होकर उस पर मैं शासन और अत्याचार ना करता हूँ, ऐसी तो बात नहीं थी। वह भी सहिष्णुता भाव से हर तरह से मेरी फरमाइश पूरी करती और दंड वहन करती। मोहल्ले में उसके रूप की प्रशंसा थी, किंतु बर्बर बालक की दृष्टि से मैं उस सौंदर्य का कोई महत्व नहीं था। मैं तो बस यही जानता था कि सुरबाला ने अपने पिता के घर में मेरा प्रभुत्व स्वीकार करने के लिए ही जन्म लिया है, इसलिए वह विशेष रूप से मेरी अवहेलना की पात्री है। मेरे पिता चौधरी जमींदार के नायब थे। उनकी इच्छा थी मेरे काम करने योग्य होते ही मुझे जमींदारी सरिश्ते का काम सिखाकर कहीं गुमाश्तागिरी दिला दे, किंतु मैं मन ही मन इसका विरोधी था। हमारे मोहल्ले के नील रतन जिस तरह भागकर कलकत्ता में पढ़ना लिखना सीखकर कलेक्टर साहब के नाजिर हो गए थे, उसी तरह मेरे जीवन का लक्ष्य भी अतुच्य था। कलेक्टर का नाजिर ना बन सका तो जज अदालत का हेड क्लर्क हो जाऊंगा। मैंने मन ही मन निश्चय कर लिया था। मैं हमेशा देखता कि मेरे पिता इन अदालत जीवियों का बहुत सम्मान करते थे। अनेक अवसरों पर मछली, तरकारी, रुपए पैसे से उनकी पूजा अर्चना करनी पड़ती। यह बात भी मैं बाल्यावस्था से ही जानता था। इसलिए मैंने अदालत के छोटे कर्मचारी, यहाँ तक कि हरकारों को भी अपने हृदय में बड़े सम्मान का स्थान दे रखा था। ये हमारे बंगाल के पूज्य देवता थे। तैंतीस कोटि देवी देवताओं के छोटे छोटे नवीन संस्करण। कार्य सिद्धि लाभ के संबंध में स्वयं सिद्धिदाता गणेश जी की अपेक्षा उनके प्रति लोगों में आंतरिक निर्भरता कहीं अधिक थी। अतएव पहले गणेश को जो कुछ प्राप्त होता था वह आजकल इन्हें मिलता था। नील रतन के दृष्टांत से उत्साहित होकर मैं भी एक दिन विशेष सुविधा पाकर कलकत्ता भाग गया। पहले तो गांव के एक परिचित व्यक्ति के घर ठहरा, उसके बाद पढ़ाई के लिए पिता से भी थोड़ी बहुत सहायता मिलने लग गई। पढ़ना लिखना नियम पूर्वक चलने लगा। इसके अतिरिक्त मैं सभा समितियों में भी योग देता। देश के लिए प्राण विसर्जन करने की तत्काल आवश्यकता है, इस विषय में कोई संदेह नहीं था, किंतु यह दुसाध्य कार्य किस प्रकार किया जा सकता है यह मैं नहीं जानता, न इसका कोई दृष्टांत ही दिखाई पड़ता था। किंतु इससे मेरे उत्साह में कमी नहीं आई। हम देहाती थे, कम उम्र में ही प्रौढ़ बुद्धि रखने वाले कलकत्ता वालों की तरह हर चीज का मजाक उड़ाना हमने नहीं सीखा था, इसलिए हम लोगों की निष्ठा अत्यंत दृढ़ थी। हमारी सभा के कार्यकर्ता व्याख्यान देते और हम लोग चंदे की किताब लेकर भूखे प्यासे दोपहर की धूप में दर दर भीख मांगते।
सड़क किनारे खड़े होकर विज्ञापन बांटते, सभा स्थल में जाकर बेंच चौकी लगाते, दलपति के बारे में किसी को कुछ कहने का, का कमर बांधकर मारपीट करने पर उतारू हो जाते। शहर के लड़के ये लक्षण देखकर हमें गंवार कहते। आया तो था नाजिर सा रिश्तेदार बनने, पर मैजनी गैरीबाल्डी बनने की तैयारी करने लग गया। इसी समय मेरे पिता और सुरबाला के पिता ने एक मत होकर सुरबाला के साथ मेरा विवाह करा देने का निश्चय किया। मैं पंद्रह वर्ष की अवस्था में कलकत्ता भाग आया था। उस समय सुरबाला की अवस्था आठ वर्ष की थी और अब मैं अट्ठारह वर्ष का था। पिता के अनुसार मेरे विवाह की आयु धीरे धीरे निकली जा रही थी, पर इधर मैंने मन ही मन यह प्रतिज्ञा कर ली थी कि आजीवन अविवाहित रहकर स्वदेश के लिए मर मिटूंगा। मैंने पिता से कहा, पढ़ाई पूरी किए जाने के बिना मैं विवाह नहीं कर सकता। दो चार महीने बाद ही खबर मिली कि वकील रामलोचन बाबू के साथ सुरबाला का विवाह हो गया है। मैं तो पतित भारत की चंदा वसूली के काम में ही व्यस्त था। मुझे यह समाचार अत्यंत तुच्छ मालूम हुआ। एंट्रेंस पास कर लिया। फर्स्ट ईयर आर्ट्स में जाने का विचार था कि तभी पिता की मृत्यु हो गई। परिवार में मैं अकेला नहीं था, माता थी और दो बहनें। अतएव कॉलेज छोड़कर काम की तलाश के लिए निकलना पड़ा। बहुत कोशिशों के बाद नोआखाली डिवीज़न में एक छोटे से शहर में एक एंट्रेंस स्कूल में असिस्टेंट मास्टर पद मिला। सोचा मेरे उपयुक्त काम मिल गया। उपदेश तथा उत्साह प्रदान करके प्रत्येक विद्यार्थी को भावी भारत का सेनापति बना दूंगा। काम आरंभ कर दिया। देखा भारतवर्ष के भविष्य की अपेक्षा आसन इम्तिहान की चिंता कहीं ज़्यादा की जाती थी। छात्रों को ग्रामर और अलजेब्रा के बाहर कोई बात बताते ही हेडमास्टर नाराज हो जाते। दो एक महीने में मेरा उत्साह भी ठंडा पड़ गया। हमारे जैसे प्रतिभाहीन लोग घर में बैठकर तो अनेक प्रकार की कल्पनाएं करते रहते हैं, पर अंत में कर्म क्षेत्र में उतरते ही कंधे पर हल्का बोझ ढोते, पीछे से पूंछ मरोड़ी जाने पर सिर झुकाए सहिष्णु भाव से प्रतिदिन खेत गोदने का काम संध्या को भरपेट चारा पाकर संतुष्ट रहते हैं। फिर कूद फाद करने का उत्साह ही नहीं बचता। आग लगने के डर से एक न एक मास्टर को स्कूल में ही रहना पड़ता था। मैं अकेला था, इसलिए यह भार मेरे ऊपर आ पड़ा। स्कूल के बड़े आठ चाला से सटी एक झोपड़ी में मैं रहता। स्कूल बस्ती से कुछ दूर एक बड़ी पुष्करणी के किनारे था। चारों ओर सुपारी, नारियल और मदार के पेड़ तथा स्कूल में लगे आपस में सटे हुए नीम के दो पुराने विशाल वृक्ष छाया देते रहते। अभी तक मैंने एक बात का उल्लेख नहीं किया, न मैंने इस योग्य ही समझा। यहाँ के सरकारी वकील रामलोचन राय का घर हमारे स्कूल के पास ही था और उनके साथ उनकी स्त्री मेरी बाल्य से की सुरबाला थी, यह मैं जानता था। रामलोचन बाबू के साथ मेरा परिचय हुआ। सुरबाला के साथ मेरा बचपन में परिचय था। यह रामलोचन बाबू जानते थे या नहीं, नहीं जानता। मैंने भी नया परिचय होने के कारण इस विषय में कुछ कहना उचित न समझा। यही नहीं, सुरबाला किसी समय मेरे जीवन के साथ किसी रूप में जुड़ी हुई थी, यह बात मेरे मन में ठीक तरह से उठी ही नहीं। एक दिन छुट्टी के रोज रामलोचन बाबू से भेंट करने उनके घर गया। याद नहीं किस विषय पर बातचीत हो रही थी, शायद वर्तमान भारतवर्ष की दुरावस्था के संबंध में। यह बात नहीं थी कि इसके लिए विशेष चिंतित और उदास थे, किंतु विषय ऐसा था कि तंबाकू पीते पीते उस पर एक डेढ़ घंटे तक यूं ही शौक या दुख प्रकट किया जा सकता था।
तभी बगल के कमरे से चूड़ियों की हल्की सी खनखनाहट, साड़ी की सरसराहट और पैरों की कुछ आहट सुनाई पड़ी। मैं अच्छी तरह समझ गया कि जंगले के सेन से कोई कौतूहलपूर्ण आंखें मुझे देख रही हैं। मुझे तत्काल आंखें याद आई, विश्वास, सरलता और बाल सुलभ प्रीति से छलछलाती। दो बड़ी बड़ी आंखें, काली काली पुतलियां, घनी काली पलकें और स्थिर स्निग्ध दृष्टि। सहसा मेरे हृत्पिंड को मानो किसी ने अपनी कुंडी कड़ी मुट्ठी में भींच लिया। वेदना से मेरा अंतर झनझना उठा। लौट कर घर आ गया, किंतु यह व्यथा बनी रही। पढ़ना लिखना जो भी करता, किसी भी तरह मन का भार दूर न होता। मन सहसा एक भारी बोझ के समान हो हृदय की शिराओं को पकड़कर झूलने लग गया। संध्या के समय कुछ शांत चित होकर सोचने लगा, आखिर ऐसा क्या हुआ क्यों? उत्तर में मन बोल उठा, तुम्हारी वह सुरबाला कहाँ गई? मैंने प्रति उत्तर दिया, मैंने तो उसे स्वेच्छा से ही छोड़ दिया था, वह क्या चिरकाल तक मेरे लिए बैठी रहती? मन के भीतर से कोई बोला, उस समय जिसे चाहते हो पा सकते थे, अब उसे सिर पटक कर मर जाने पर भी एक बार देखने तक का अधिकार तुम्हें नहीं है। बाल्यावस्था की वह सुरबाला तुम्हारे कितने ही निकट क्यों ना रहे, चाहे तुम उसकी चूड़ियों की खनक सुनते रहो, उसके बालों की सुगंध की महक पाते रहो, किंतु तुम्हारे बीच अब एक दीवार बराबर बनी रहेगी। मैंने कहा, जाने भी दो, सुरबाला तो मेरी कौन लगती है? उत्तर मिला, आज सुरबाला तुम्हारी कोई नहीं है, लेकिन सुरबाला तुम्हारी क्या नहीं हो सकती थी? सच बात है, क्या मेरी नहीं हो सकती थी? जो मेरी सबसे अधिक अंतरंग, सबसे निकटवर्तिनी, मेरे जीवन के समस्त सुख दुख की संभागिनी हो सकती थी, वह अब इतनी दूर, इतनी पराई हो गई है कि आज उसको देखना भी निषिद्ध है, उससे बात करना अपराध है, उसके विषय में सोचना पाप है। और यह रामलोचन ना जाने कहाँ से आदम का बस दो एक रटे रटाए मंत्र पढ़कर सुरबाला को पलक मारते ही एक झपट्टे में धरती के और सब लोगों से छीन ले गया। मैं मानव समाज में किसी नीति विचार प्रचार नहीं करने बैठा हूँ, न समाज भंग करने आया हूँ, बंधन तोड़ना भी नहीं चाहता। मैं तो बस अपने मन का प्रकृत भाव व्यक्त कर रहा हूँ। हमारे मन में जो भाव उदित होते हैं वे क्या सबके सब तर्क संगत होते हैं? रामलोचन के घर की दीवार की आड़ से जो सुरबाला विराजमान थी, वह रामलोचन की भी अपेक्षा मेरी अधिक थी। यह बात मैं किसी प्रकार से मन से नहीं निकाल पाया। इस प्रकार का विचार नितांत असंगत और अन्याय युक्त है, यह स्वीकार करता हूँ, किंतु अस्वाभाविक तो नहीं था। तब से मेरा मन किसी और काम में नहीं लगता, ना एकाग्र होता। दोपहर के समय क्लास में जब छात्र गुनगुनाते रहते, बाहर सन्नाटा छाया रहता, हल्की उत्तप्त वायु नीम की पुष्प मंजरियों की सुगंध वहन कर लाती, तब इच्छा होती, क्या इच्छा होती नहीं जानता। बस इतना कह सकता हूँ कि भारतवर्ष के समस्त भावी आशास्पदों के व्याकरण की भूल का संशोधन करते हुए जीवन यापन करने की कोई इच्छा नहीं होती थी। छुट्टी हो जाने पर अपने बड़े कमरे में अकेले मन न लगता, किंतु किसी सज्जन के मिलने आने पर भी असहनीय लगता। संध्या समय पुष्करणी के किनारे सुपारी नारियल के वृक्षों की अर्थहीन ध्वनि सुनते सुनते सोचता, मनुष्य का जटिल मन है, भ्रम जाल है। जैसा आदमी सुरबाला का पति होकर वृद्धावस्था पर्यंत बड़े सुख से रह सकता था। तुम होने को तो चले थे बड़े गिरीबाल्डी और अंत में हुए एक देहाती स्कूल के असिस्टेंट मास्टर। और रामलोचन राय वकील, जिसे विशेष रूप से सुरबाला का ही पति होना कोई खास आवश्यक नहीं था, विवाह के एक मुहूर्त पहले तक जिसके लिए सुरबाला ऐसी थी वैसे ही भवशंकरी अब निश्चित होकर विवाह करके सरकारी वकील बनकर अच्छा खासा रोजगार करने लगा। उस दिन से धुएं की बू आती, वह सुरबाला को डांट देता और उस दिन उसका मन प्रसन्न रहता। उस दिन सुरबाला के लिए गहने बनवा देता, अपनी मोटी थुलथुल देह पर अचकन डांटे वह परम संतुष्ट रहता। वह कभी भी तालाब के किनारे बैठकर आकाश के तारों की ओर देखता और आहें भरते हुए संध्या वहीं बिताता। एक बड़े मुकदमे में रामलोचन कुछ दिन के लिए बाहर गया था। अपने स्कूल भवन से मैं जिस तरह अकेला था, कदाचित उस दिन सुरबाला भी अपने घर में उसी तरह अकेली थी। मुझे याद है, दिन था सोमवार। सवेरे से ही आकाश में बादल छाए हुए थे। दस बजे से टप टप करके वर्षा शुरू हो गई। आकाश की दशा देखकर हेडमास्टर ने जल्दी छुट्टी कर दी। काले काले मेघखंड जैसे किसी विराट आयोजन के लिए सारे दिन आकाश भर में गमनागमन करते रहे। दूसरे दिन तीसरे पहर से मूसलाधार वृष्टि होनी शुरू हुई थी और साथ साथ आंधी चलने लगी। ज्यों ज्यों रात होने लगी, वर्षा और आंधी का वेग भी बढ़ने लगा। पहले पुरवैया चल रही थी, फिर उत्तर तथा उत्तर पूर्व की ओर हवा। उस रात सोने का प्रयत्न करना व्यर्थ था। ख्याल आया, इस दुर्योग के समय सुरबाला घर में अकेली है। हमारा स्कूल भवन उनके घर की अपेक्षा कहीं और अधिक मजबूत था। कई बार मन में आया उसे स्कूल भवन में बुला लाऊं और मैं पुष्करणी के किनारे रात बिता लूं, किंतु किसी भी तरह निश्चय नहीं कर पाया। रात एक डहर एक डेढ़ पहर गई होगी कि सहसा बाढ़ आने की आवाज सुनाई पड़ी। समुद्र बड़ा चला आ रहा है। घर से बाहर निकला, सुरबाला के घर की ओर चला। रास्ते में अपनी पुष्करणी का किनारा पड़ा। वहां तक आते आते पानी मेरे घुटनों तक पहुंच गया। मैं ज्यों ही किनारे पर जाकर खड़ा हुआ, त्यों ही और एक और तरंग आ पहुंची। हमारे तालाब के किनारे का एक हिस्सा लगभग दस ग्यारह हाथ ऊंचा था। जिस समय मैं किनारे के ऊपर चढ़ा, उसी समय विपरीत दिशा से एक और व्यक्ति भी चढ़ा। व्यक्ति कौन था, यह सिर से लेकर पैर तक मेरी संपूर्ण अंतरात्मा समझ गई। उसने मुझे पहचान लिया था, इसमें कोई संदेह नहीं। और तब सब कुछ जलमग्न हो गया था। केवल पांच छह हाथ के उस द्वीप में हम द्वीप के ऊपर हम दोनों प्राणी आकर खड़े हो गए। प्रलय काल था, आकाश में तारों का प्रकाश नहीं था और धरती के सब प्रदीप बुझ गए थे। उस समय कोई बात करने में भी हानि नहीं, किंतु एक भी शब्द न निकला। एक दूसरे से कुशल प्रश्न भी नहीं किया। दोनों केवल अंधकार की ओर ताकते रहे। पैरों के नीचे कृष्ण वर्ण का उन्मत्त मृत्यु स्रोत गर्जन करता हुआ बढ़ चला। आज समस्त विश्व को छोड़कर सुरबाला मेरे पास खड़ी थी। मुझे छोड़कर आज सुरबाला का कोई नहीं था। और उस कब के बीते हुए शैशव काल में सुरबाला किसी जन्म जन्मांतर के बाद किसी प्राचीन रहस्य ने अंधकार पर उतारती हुई इस सूर्य चंद्रालोकित जर्णाकीर्ण पृथ्वी के ऊपर मेरी ही बगल में आकर खड़ी हुई थी। और आज आज कितने दिनों के बाद उस आलोकमय जनपूर्ण जगत को छोड़कर इस भयंकर जनशून्य प्रलय अंधकार में एकाकिनी सुरबाला मेरे ही निकट आकर उपस्थित हुई।
जन्म स्रोत से उस नवकालिका को मेरे पास लाकर फेंक दिया। मृत्यु स्रोत ने उस विकसित पुष्प को मेरे ही पास लाकर फेंका। इस समय केवल एक और लहर के आते ही धरती के इस प्रदेश से विच्छेद के इस वृंद से छूटकर हम दोनों एक हो जाते। पर है लहर ना आवे। पति पुत्र घर धन जन को लेकर सुरबाला चिरकाल सुख से रहे। मैंने इसी रात में महाप्रलय के किनारे खड़े होकर अनंत आनंद का स्वाद पा लिया। रात प्राय समाप्त होने को आई। आंधी थम गई, पानी उतर गया। सुरबाला बिना कुछ कहे घर चली गई। मैं भी बिना कुछ कहे घर चला आया। मैंने सोचा मैं नाजिर भी नहीं हुआ, सुरिश्तेदार भी नहीं हुआ, गैरीबॉल्डी भी नहीं हुआ, मैं एक टूटे फूटे स्कूल का असिस्टेंट मास्टर रह गया। मेरे इस संपूर्ण जीवन में केवल क्षण भर के लिए एक अनंत रात्रि का उदय हुआ था। मेरे सुदीर्घ जीवन के सारे दिन रात में केवल वही एक रात मेरे तुच्छ जीवन की एकमात्र चरम सार्थकता थी।